हेलो दोस्तों, जैसा कि पार्ट वन में हमने 2020 के क्वेश्चन पेपर के 50 क्वेश्चन देखे थे, वैसे ही अब हम इस पार्ट टू में शेष 50 क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो आइए देखते हैं। क्वेश्चन नंबर इक्यावन है, मधुवन तुम कत रहत हरे, विरह वियोग श्याम सुंदर के काहे न उकठी परे। उक्त काव्य पंक्तियाँ किस कवि की हैं? तो इसमें ऑप्शन दिया हुआ है मीरा, घनानंद, सूरदास, नंददास। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा सी, सूरदास। प्रश्न बावन है, इस इसमें से कौन वल्लभाचार्य के शिष्य नहीं थे? तो वल्लभाचार्य के शिष्य नहीं थे नंददास। ठीक है, बल अष्टछाप कवियों में जो आठ कवि थे उनमें से चार जो शिष्य थे वल्लभाचार्य के थे और चार विट्ठलनाथ के थे। तो इस प्रकार से आठ हो जाते हैं। तो प्रश्न तिरपन है, कवि कुलकंठाभरण किस संप्रदाय का एक प्रसिद्ध ग्रंथ है? तो कवि कुलकंठाभरण है अलंकार संप्रदाय का। प्रश्न चौवन है, चरण कमल बंदो हरिराई, इस पंक्ति में कौन सा अलंकार है? तो इसमें है रूपक है। निम्न दो कथनों में से एक को अभिकथन ए तथा दूसरे को तर्क आर से नामांकित किया गया है। अभिकथन ए हृदय की मुक्त अवस्था रस दशा कहलाती है। तर्क आर दिया है, हृदय की इस मुक्ति की साधना के लिए मनुष्य की वाणी जो शब्द विधान करती आई है उसे कविता कहते हैं। उपरोक्त कथनों के प्रकाश में निम्न विकल्पों से सही उत्तर चुनिए। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा ए, ए तथा आर दोनों सही हैं और आर ए की सही व्याख्या है। प्रश्न छप्पन है, बिहारी हिंदी के अंतर्गत नहीं है। बिहारी हिंदी के अंतर्गत नहीं आता है। देखिए मैथिली भी आता है, मगही भोजपुरी आता है, अवधी नहीं आता है, ऑप्शन सी। अब प्रश्न संतावन देखते हैं, विद्यापति रचित पदावली किस भाषा में रची गई है? तो ये हो जाएगा मैथिली में। विद्यापति जो है मैथिली के कवि हैं। प्रश्न अंठावन है, निम्न दो कथन दिए गए हैं। कथन फर्स्ट, रामविलास शर्मा तुलसी की भक्ति समाज के लिए अफीम नहीं थी, वह जन जागरण का एक साधन थी।
प्रश्न अंठावन है, निम्न दो कथन दिए गए हैं। कथन फर्स्ट, रामविलास शर्मा तुलसी की भक्ति समाज के लिए अफीम नहीं थी, वह जन जागरण का एक साधन थी। कथन सेकंड है, रामविलास शर्मा तुलसी हमारे जा, जातीय जन जागरण के सर्वश्रेष्ठ कवि हैं। उपरोक्त कथनों के प्रकाश में निम्न विकल्पों से सर्वाधिक उचित उत्तर चुनिए। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन ए, ऑप्शन ए हो जाएगा दोनों कथन फर्स्ट, कथन फर्स्ट तथा कथन सेकंड गलत हैं। प्रश्न उनसठ है, निम्न दो कथन दिए गए हैं। कथन फर्स्ट, आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार अगर इस्लाम नहीं तो भी भक्ति साहित्य का बारह आना वैसा ही होता जैसा आज है। कथन सेकंड है, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी मानते हैं कि भक्ति युग में देश में मुसलमानों का राज्य प्रतिष्ठित हो जाने पर हिंदू जनता के हृदय में गौरव, गौरव, गर्व और उत्साह के लिए अवकाश न रह गया। उपरोक्त कथनों के प्रकाश में निम्न विकल्पों में से सर्वाधिक उचित उत्तर चुनिए। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा ए, दोनों कथन फर्स्ट तथा कथन सेकंड गलत है। प्रश्न साठ देखेंगे, अधिकार सुख कितना मादक और सारहीन है, यह संवाद किस पात्र का है? तो ये है स्कंदगुप्त का। इकसठ, प्रश्न इकसठ है, और उस मुख पर वह मुस्कान रक्त किसलय पर ले विश्राम, अरुण की एक किरण अम्लान अधिक अलसाई हो अभिराम। उपयुक्त पंक्तियाँ कामायनी के किस सर्ग से संबंधित है? तो ये श्रद्धा सर्ग से संबंधित है, ऑप्शन सी। प्रश्न बासठ है, प्रश्न बासठ है कि मनुष्यत्व की सामान्य भावना को आगे करके निम्न श्रेणी की जनता में उन्होंने आत्मगौरव का भाव जगाया और भक्ति के ऊंचे से ऊंचे सोपान की ओर बढ़ने के लिए बढ़ावा दिया। रामचंद्र शुक्ल का यह कथन संबंधित है। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा बासठ सी ऑप्शन है कबीर से। ये पंक्तियाँ रामचंद्र शुक्ल ने कबीर से संबंधित कही हैं। अब आते हैं नेक्स्ट प्रश्न तिरसठ देखते हैं। भारतेश्वर बाहुबली रास किस साहित्य की रचना है? भारतेश्वर बाहुबली रा, रास किस साहित्य की रचना है? तो प्रश्न तिरसठ का आंसर हो जाएगा बी, जैन साहित्य।
जैन साहित्य की ये रचना है। प्रश्न चौसठ है, रामचरितमानस में तुलसी केवल कवि रूप में ही नहीं, उपदेशक के रूप में भी सामने आते हैं, यह किसकी पंक्ति है? तो प्रश्न चौसठ हो जाएगा आपका बी, रामचंद्र शुक्ल। प्रश्न पैंसठ है, ध्वन्यालोक के रचनाकार हैं। ध्वन्यालोक के रचनाकार हैं आनंदवर्धन। ठीक है, ध्वनि संप्रदाय के ये थे प्रवर्तक आनंदवर्धन। प्रश्न छाछठ है, मेरी खोज भाषा की खोज नहीं है, केवल शब्दों की खोज है, प्रसिद्ध वक्तव्य किसका है? तो प्रश्न छाछठ का ऑप्शन डी है, अज्ञेय का ये कथन है। प्रश्न सड़सठ, प्रगतिशील लेखक संघ के दूसरे अधिवेशन का सभापति कौन था? तो इसका ऑप्शन हो जाएगा डी, रविंद्रनाथ ठाकुर। प्रश्न अड़सठ, उर्दू शब्द का अर्थ है। प्रश्न अड़सठ का ए है, उर्दू शब्द का अर्थ होता है शाही शिविर। प्रश्न उनहत्तर, निम्न दो कथन दिए गए हैं। कथन फर्स्ट है, अज्ञेय मानते हैं कि किसी वाद को मानने से व्यक्तिगत एवं स्वतंत्र विचार में बाधा पड़ती है, क्योंकि विचार की दृष्टि से वाद एक तरह की बंद विचार प्रणाली है। कथन सेकेंड है, अज्ञेय के अनुसार प्रयोग दोहरा साधन है, क्योंकि एक तो वह उस सत्य को जानने का साधन है जिसे कवि प्रेषित करता है, दूसरे उस प्रेषण की क्रिया की ओर उसके साधनों को भी जानने का भी साधन है। उपरोक्त कथनों के प्रकाश में निम्न विकल्पों से सर्वाधिक उचित उत्तर चुनिए। तो प्रश्न उनहत्तर का हो जाएगा ऑप्शन सी, दोनों कथन फर्स्ट तथा कथन सेकंड सही है। प्रश्न सत्तर, ऋण जल धन जल रचना किस विधा की रचना है? तो ऋण जल धन जल किस ये है रिपोर्टाज विधा की रचना है, ऋण जल धन जल। प्रश्न इकहत्तर है, इनमें से हिंदी का पहला एकांकी किससे माना जाता है? तो हिंदी का पहला एकांकी माना जाता है बादल की मृत्यु, ऑप्शन सी। हरि प्रश्न बहत्तर देखेंगे, हरिवंश बच्चन की किस रचना को साहित्य अकादमी सम्मान प्रदान किया गया था? तो हरिवंश राय बच्चन की उनकी एक रचना जो है वो है ए, दो चट्टाने। दो चट्टाने रचना को साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया था। ठीक है, दो चट्टाने को साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया था। अब नेक्स्ट प्रश्न देखेंगे। प्रश्न तिहत्तर है, वर्ष 2009 का ज्ञानपीठ पुरस्कार इनमें से किसे दिया गया था?
तो 2009 का ज्ञानपीठ पुरस्कार इनमें से किसे दिया गया था? तो ये हो जाएगा निर्मल वर्मा को दिया गया था 2009 को। 2009 को निर्मल वर्मा दो लोगों को दिया गया था, तो इसलिए हमें ऑप्शन चुनना है इनमें से कोई एक। तो ऑप्शन इसको हो जाएगा ऑप्शन ए होगा बी एवं सी दोनों को, बी अमरकांत को और श्रीलाल शुक्ल को, इन दोनों को संयुक्त रूप से 2009 में ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था। प्रश्न चौहत्तर है, आई ए रिचर्ड्स ने निम्नलिखित में से किस काव्य सिद्धांत का प्रतिपादन किया? तो इसका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी संप्रेषण। तीसरा सप्तक का कवि कौन है? तो तीसरा सप्तक के कवि हो जाएगा ऑप्शन सी विजय देवनारायण शाही हैं। तीसरे सप्तक के कवि नहीं नहीं इसमें भी निम्न विकल्पों से सही उत्तर चुनना है, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी केवल ए बी सी और डी। ए बी सी और डी ये तीसरे सप्तक के कवि हैं। प्रश्न छिहत्तर है, निम्न दो कथन दिए गए हैं। कथन फर्स्ट, यथार्थ किसी कथाकार के अस्तित्व की शर्त है। कथन सेकेंड है, कथाकार यथार्थ में ही बंधा नहीं रह जाना चाहता। उपरोक्त कथनों के प्रकाश में निम्न विकल्पों से सर्वाधिक उचित उत्तर चुनिए। तो हमें इन विकल्पों में से चुनना है उत्तर। प्रश्न छिहत्तर का हो जाएगा ऑप्शन डी, दोनों कथन फर्स्ट तथा कथन सेकेंड सत्य हैं। प्रश्न सतहत्तर है, आध्यात्मिक रंग के चश्मे आजकल बहुत सस्ते हो गए हैं, उन्हें चढ़ाकर जैसे कुछ लोगों ने गीत गोविंद के पदों को आध्यात्मिक संकेत बताया है, वैसे ही विद्यापति के इन पदों को भी। यह उक्ति किसकी है? तो यह उक्ति हो जाएगी आपकी प्रश्न बी, रामचंद्र शुक्ल की उक्ति है। बारह सौ बहत्तर मझारी जेठबंदी नौमी बुधवारी, यह पंक्ति किस ग्रंथ के निर्माण काल के संदर्भ में कही गई है? तो ये जो कहा गया है बीसलदेव रासो के संदर्भ में कहा गया है, ऑप्शन बी। अठहत्तर का बी है। उसके बाद सेवेंटी नाइन का देखेंगे, सेवेंटी नाइन का हो जाएगा कथन फर्स्ट है, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी कबीर दरिद्र और दलित थे, इसलिए अंत तक वे इस श्रेणी के प्रति की, की गई उपेक्षा को भूल न सके। उनकी नस नस में इस अकारण दंड के विरुद्ध विद्रोह का भाव भरा था। कथन सेकेंड है, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी बुंदेल, बहुत शोर हो रहा है, एक मिनट।
कथन सेकेंड है, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी बुद्ध देव के बाद भारत में सबसे बड़े लोकनायक तुलसीदास थे। ये असाधारण प्रतिभा लेकर उत्पन्न हुए। उपरोक्त कथनों के प्रकाश में निम्न विकल्पों से सर्वाधिक उचित उत्तर चुनिए। तो प्रश्न सेवेंटी नाइन का हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, दोनों कथन फर्स्ट तथा कथन सेकेंड सही हैं, ऑप्शन डी हो जाएगा। ठीक है, प्रश्न अस्सी है, अभिधा उत्तम काव्य है, मध्य लक्षण लीन, अधम व्यंजना रस विरस, उल्टी कहत नवीन। तो ये पंक्तियाँ हैं देव की, ऑप्शन बी। इक्यासी है, निम्न में से कौन हंस पत्रिका से संबंधित नहीं है? तो हंस पत्रिका से जो संबंधित नहीं है, इनमें से हमें विकल्प दिया हुआ है, इनमें से हमें चुनना है। तो इक्कीस, तो दोस्तों ये जो है इस प्रश्न को ए, जो एनटीए द्वारा एग्जाम हुआ था जेएनयू में, तो इसमें ये प्रश्न छोड़वा दिया गया था, तो इसका फाइनल आंसर इसमें नहीं दिया गया है, तो हम इसे क्विट करते हैं। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। वैसे इसका सही आंसर मैं बता दूं तो ये प्रेमचंद होंगे और राजेंद्र यादव, ये दोनों लोग ही हंस पत्रिका से संबंधित नहीं, नहीं इसमें पूछ रहा है संबंधित नहीं है, तो इसमें ए और सी होना चाहिए। इसमें ऑप्शन में चूँकि दिया नहीं है, ऑप्शन इसके गलत दिए हुए हैं। ऑप्शन ए और सी राजेंद्र कुमार और नामवर सिंह इसका होगा, लेकिन ऑप्शन में नहीं दिया है, इसलिए इसको छोड़ दिया गया है। इसका क्योंकि हंस पत्रिका से जो संबंधित है वो राजेंद्र यादव और प्रेमचंद, ये दोनों लोग थे। तो आइए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। प्रश्न प्रश्न बयासी है, निम्न दो कथनों में से एक को अभिकथन ए तथा दूसरे को तर्क आर से नामांकित किया गया है। अभिकथन ए है, कविता में गोचर रूपों का विधान अधिक होता है। तर्क आर, कविता में बिंबात्मकता ही होती है। उपरोक्त कथनों के प्रकाश में निम्न विकल्पों से सही उत्तर चुनिए। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा बी, ऑप्शन बी हो जाएगा। ए सही है परंतु ए सही है परंतु आर गलत है। प्रश्न तिरासी है, निम्न दो कथनों में से एक को अभिकथन ए तथा दूसरे को तर्क आर से नामांकित किया गया है। अभिकथन ए है, आलोचना के क्षेत्र में प्रग आलोचना के क्षेत्र में प्रगतिवाद ने साहित्य की मार्क्सवादी व्याख्या का नारा दिया, जो आलोचकों के लिए काफ़ी विचारोत्तेजक प्रतीत होता प्रतीत हुआ। तर्क आर है, फलतः आलोचना के क्षेत्र में प्रगतिवाद का सबसे अधिक विरोध हुआ। उपरोक्त कथनों के प्रकाश में निम्न विकल्पों से सही उत्तर चुनिए। ए है, इसका जो ऑप्शन हो जाएगा तिरासी का ऑप्शन सी हो जाएगा।
सी हो जाएगा इसका। ए सही है परंतु आर गलत है। प्रश्न चौरासी है, ऐसी पीड़ा के विश्व हो उठे एक बार तो मतवाला, साकी अब कैसा विलंब भर भर ला तन्मयता हाला। तो इस इन काव्य पंक्तियों के लेखक बताने हैं। तो जैसा कि ये मधु मधुशाला के ये पंक्तियाँ लग रही हैं तो ये हरिवंश राय बच्चन होंगे इसके आंसर चौरासी के ऑप्शन सी। नहीं नहीं, चौरासी। ऐसी पीड़ा के विश्व हो उठे एक बार तो मतवाला, साकी अब कैसा विलंब भरला तन्मयता हाला। तो क्वेश्चन तो इसका आंसर मेरे ख्याल से हरिवंश राय बच्चन जी हैं, परंतु इनके जो आंसर शीट में दिया हुआ है वो सी है बालकृष्ण शर्मा नवीन। तो दोस्तों आप लोग इस क्वेश्चन को एक बार देख लीजिएगा अपने हिसाब से। प्रश्न पचासी है, लिखी कागद कोरे निबंध के रचनाकार कौन हैं? तो प्रश्न ए होगा अज्ञेय जी हैं, लिखी कागद कोरे निबंध के रचनाकार। प्रश्न छियासी सुमेलित कीजिए, पत्रिकाएँ दिए हैं और उनके संपादक दिए हुए हैं, तो किस बताना है किस पत्रिका के कौन से संपादक हैं, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा आपका सी, सी अर्थात अर्थात उदंत मार्तंड ए के जो संपादक होंगे वो हो जाएँगे युगल किशोर शुक्ल, यानी ये फोर्थ, ठीक है। उसके बाद ऑप्शन बी हिंदी प्रदीप के हो जाएँगे third Balkrishna Bhatt, option C A ये सी के हरिश्चंद्र चंद्रिका के संपादक होंगे भारतेंदु हरिश्चंद्र, आनंद कादम्बनी के बद्रीनारायण चौधरी। प्रश्न सत्तासी देखेंगे, इनमें से कौन सा कौन सा कवि एक भारतीय आत्मा के उपमान उपनाम से प्रसिद्ध है? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन डी माखनलाल चतुर्वेदी। प्रश्न अट्ठासी है, अलंकारों तथा उनकी प्रकृति का निम्न में से निम्न में से कौन युग्म सही सुमेलित है? प्रश्न अट्ठासी देखेंगे, अलंकारों तथा उस उनकी प्रकृति का निम्न में से कौन युग्म सही सुमेलित हैं? अलंकार और प्रकृति। प्रश्न अट्ठासी, अट्ठासी का ऑप्शन ए हो जाएगा ए बी तथा सी। प्रश्न 89, निम्न दो कथनों में से एक को अभिकथन ए तथा दूसरे को तर्क आर से नामांकित किया गया है। अभिकथन ए है, प्रगतिवाद के सामाजिक यथार्थवादी दृष्टिकोण के कारण कविता में जितना परिवर्तन हुआ उतना कहानी उपन्यास के क्षेत्र में नहीं, नहीं हुआ।
तर्क आर है, इसका कारण है कि प्रेमचंद के युग से ही उपन्यास में यथार्थवादी प्रवृत्तियों का उदय हो गया था। उपरोक्त कथनों के प्रकाश में निम्न विकल्पों से सही उत्तर चुनिए। तो दोस्तों इसका जो सही उत्तर होगा इट ऑप्शन सी हो जाएगा, ए तथा आर दोनों सही हैं और आर ए की सही व्याख्या है। प्रश्न 19 है, इनमें से कौन सा उपन्यास थर्ड जेंडर को आधार बनाकर लिखा गया है? तो इसका ऑप्शन ए हो जाएगा, थर्ड जेंडर को जो आधार बनाकर लिखा गया, पोस्ट बॉक्स नंबर 203 नाला सोपारा, ऑप्शन ए। प्रश्न इक्यानवे है, अन्याय जिधर है उधर शक्ति, यह किस कवि की पंक्ति है? तो दोस्तों ये पंक्ति है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की, राम की शक्ति पूजा जो इनकी रचना है उस उसी में ये पंक्ति मिलेगी। प्रश्न बानवे है, रामचंद्र शुक्ल द्वारा प्रस्तावित नामकरण के अनुसार रीतिकाल एवं आधुनिक काल के बीच में कितना अंतराल है? तो ये अंतराल बी है, 200 वर्ष का अंतराल है। तिरानवे, निम्नलिखित काव्य पंक्तियाँ किस कृति की हैं? रह चीर दिन तू हरी भरी, बड़ सुख से बड़ सृष्टि सुंदरी। तो प्रश्न तिरानवे का ऑप्शन हो जाएगा साकेत की पंक्तियाँ हैं, साकेत जिसके रचनाकार हैं मैथिली शरण गुप्त जी। तो प्रश्न चौरानवे देखते हैं, निम्न दो कथनों में से एक का अभिकथन ए तथा दूसरे को तर्क आर से नामांकित किया गया है। अभिकथन ए है, समस्त मानव जीवन के प्रवर्तक भाव या मनोविकार ही होते हैं। तर्क आर है, शील या चरित्र का मूल भी भावों के विशेष प्रकार के संगठन में ही समझना चाहिए। उपरोक्त कथनों के प्रकाश में निम्न विकल्पों से सर्वाधिक उचित उत्तर चुनिए। तो इसका उचित उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, ए तथा आर दोनों सही हैं और आर ए की सही व्याख्या है। प्रश्न पंचानवे है कि निम्न दो कथनों में से एक को अभिकथन ए तथा दूसरे को तर्क आर से नामांकित किया गया है। अभिकथन ए है, कविता का समाज से अवि अविच्छेद संबंध है। तर्क आर है, कविता कला है। उपरोक्त उपरोक्त कथनों में से देखेंगे दोस्तों, एक मिनट, ये हम्म एक मिनट दोस्तों, स्क्रीन जो है इसको रोटेट हो जा रहा है, इसको जो है हम हाँ तो अब हम इसको ऐसे कर लेते हैं।
एक मिनट दोस्तों, इसको रोटेट हो जा रहा है, इसको पोर्ट्रेट में कर लेते हैं हम लोग। हाँ अब देख लेते हैं। तो उपरोक्त कथनों के प्रकाश में निम्न विकल्पों से सर्वाधिक उचित उत्तर चुनिए। प्रश्न ए, ये विकल्प ए इसका जो हो जाएगा नाइन्टी फाइव है, ए नाइन्टी फाइव का ए हो जाएगा। ए तथा आर दोनों सही हैं, परंतु आर ए की सही व्याख्या नहीं है। प्रश्न छियानवे का देखते हैं, दसवां विश्व हिंदी सम्मेलन किस स्थान पर आयोजित किया गया था? तो दसवां जो हुआ था वो हुआ था सी पोर्ट लुई में हुआ था, पोर्ट लुई में हुआ था। प्रश्न संतानवे देखते हैं, रस की न उत्पत्ति होती है, न न अनुमिति न अभिव्यक्ति वरन भुक्ति होती है। रस सिद्धांत के संदर्भ में यह मान्यता किसकी है? तो इसकी मान्यता है इस बी, ऑप्शन बी भट्टनायक की मान्यता है ऐसी। प्रश्न अंठानवे है, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से मिलाइए। सूची फर्स्ट सूची सेकंड दिया गया है, इसका मिलान करना है। तो निम्न विकल्पों में से सही उत्तर चुन, तो इसका ऑप्शन सी हो जाएगा, अर्थात नाभादास जी का ये, ये जन्म सन ही दिया हुआ है। तो नाभादास का जो जन्म सन हो जाएगा वो हो जाएगा पंद्रह सौ सत्तर ईस्वी, और बी यानी सूरदास जी का चौदह सौ अठहत्तर ईस्वी, परमानंद दास का हो जाएगा चौदह सौ तिरानवे एंड नंददास का हो जाएगा पंद्रह सौ तैंतीस ईस्वी। नेक्स्ट देखते हैं प्रश्न निन्यानवे, निम्न दो कथनों में से एक को अभिकथन ए तथा दूसरे को आर से नामांकित किया गया है। अभिकथन ए है, क्रोध जिसके प्रति उत्पन्न होता है उसकी हानि की चेष्टा की जाती है। तर्क आर दिया है, करुणा जिसके प्रति उत्पन्न होती है उसकी भलाई की उद्योग किया जाता है। उपरोक्त कथनों के प्रकाश में निम्न विकल्पों से सर्वाधिक उचित उत्तर चुनिए। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा, ए तथा आर दोनों सही हैं परंतु आर ए की सही व्याख्या नहीं है। प्रश्न हंड्रेड सौवां प्रश्न है लास्ट, रीति ग्रंथों का विकास अधिकतम किस क्षेत्र में हुआ? तो इसका ऑप्शन हो जाएगा बी, अवध क्षेत्र में। तो दोस्तों हमने इस पार्ट सेकेंड में ये पूरे 2020 के सौ प्रश्न हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं। और नेक्स्ट ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए आप लोग नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसके बाद 2019 का क्वेश्चन पेपर आएगा, उसके बाद से फिर ड्यू दूसरे ड्यू यूनिवर्सिटी का भी हम लाएँगे। तो सारे यूनिवर्सिटी में ऐसे करके एक एक करके हम लोग लेकर आएँगे और इनसे जो रिलेटेड जो बुक है उसका भी रिव्यू देंगे। तो हमारे ऐसे वीडियोस देखने के लिए आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद, जय हिंद।